आज मैं आप लोगों साथ शेयर करने जा रहे हूं ठंड की बहुत ही स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है एक पनीर बुर्जी अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम आया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत बूलिएगा ताकि अगले वीडियो को नोटिफिशन आप तक पहुंच सके एक पनीर बुर् यह हमेड पनीर उसके लावा मैंने आप लिए हैं चार अंडे यहां पर आपको सिर्फ तीन अंडे ही लेना है मेरे आप पनीर की कौंटिटी कम है इसलिए मैंने आप चार अंडे लिए आप 500 ग्राम पनीर में तीन अंडे का ही यूज करें यह बिल्कुल पॉफेक्ट रेश उसके बाद हम इसमें एड करेंगे एक चमच जीरा है जीरोगा मलका सा करश करते बी डालना है हातों से यह देखिए जीरा हम थोड़ा सा चटकने देंगे जैसे हमारा जीरर चटक जाएगा हम इसके अंदर अधर कर कर देंगे ये बारी कठे हुई प्याज से हम प्याज को से थोड़ा सा गोल्डन होने तक भून लेंगे तो यह दीए हमारे प्याज थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं अब लसन अदुर का पेस्ट है आप इसे भी थोड़ा सा बूल लेंगे प्याच के साथ ये देखे हमारे लसन प्यास सब्थ अच्छे से बूल चुके हैं अब इसके अंदर एड कर देंगे ये शिम्ला मिर्च शिम्ला मिर्च को भी हमें 2-3 मिट तक continue चलाते हुए बुलना है या फिर आप चाहे तो इसके उपर लिड लगा कर भी इससे थोड़ा सा सोफ्ट होने दे सकते हैं क्योंकि शिम्ला मिर्च आसानी से सोफ्ट होती नहीं है ह म êtes अब मेंसे 2 मिट के लिए कवर कर रहे हैं दू मिट बाद आप देखिए कि आपकी शिम्ला मिर्च होड़ी सी सौफ्ट हो चुकी होगी अब हम जब अंदर आड कर देंगे टामाटव के कि टामाटव डालने के बाद अब हम इसमेड आड़ कर देंगे omic सब नमक हमसे सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसेम ने सब कुमक डिख खरणा कर पका सकते हैं शेपगर कि मारे टहमाट अच्छा से सौफटे मिसले यह देखिये मेले बात हमारे टामाटर जुथ है यह सवाफट हो चुकर हैं अब आप मसाले एक चम्मच लाल मिच पाउडर, आदी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सुखा दनिया पाउडर, आदा चम्मच गरम मसाला पाउडर, मसाले कम या जादा आप अपने टेस्ट का कोडिंग कर सकते हैं हम थोड़ा फीका खाते हैं इसलिए मैंने या पर एक चमची लाल मिर्च पाउडर का यूज क्या है क्योंकि हमने या पर एक शिमला मिर्च भी ली है आप यहां पर मिर्च की कौंटिटी बढ़ा सकते हैं अब ह देखिए लगबग एक से दो मिनिट बात हमारे मसाले से ऐल सेपरेट होने लग गया है अब हम इसके अंतर एड़ कर देंगे यह ग्रेट पनीर अब पनीर को भी हमें मसाले के साथ ऐसे ही कंटीनियू चलाते हुए तो दो से चार मिट तक बुलना है याद रखे गया इस सब मसालों से ऐल सेपरेट होने लगा है कि सब्सक्राइब को बनने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है सब्सक्राइब कर देंगे यह अंडे के लिए आप 50 ग्राम पनीर में एक अंडे का ही यूज करें अगर 100 ग्राम पनीर लेते हैं तो तीन अंडे मैंने आपर सब्सक्राइब की बनाने के लिए चार अंडे लिए हैं इससे भी आपकी सब्सक्राइब नहीं होगा अंडे बढ़ाने से भी आपकी सब्सक्राइब बहुत अच्छी ही लगी कि आप स्टार्टिंग में देखेंगे कि हमारी सब्सक्राइब थो पहले से काफी ड्राइ हो गई है और आपको इसको जब तक बनाना है जब तक कि यह अच्छी तरह से ड्राइना हो जाए इस प्रोसेस में मुश्किल से 5 मुट का टाइम लगेगा यह देखिए यह बहुत अच्छी तरह से ड्राइ हो चुकी है अब हम इसके अंदर एड़ कर द कि वाओ देखिए कितनी यम मी लग रहे है हमारी सब्जी आप इसका टेक्शर देख सकते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगती है सब्जी प्लीज आप मेरे ज़रूर से ट्राइ कीजिए अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज प्लीज आप मेरे वीडियो को ल अधर रेसिपी के के लिंग है मेरे विडियो के नीचे आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं आपको मेरी इस रेसीपी की इंग्रीजेञ्जिन की लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिल जाएगी आपको मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी बहुत जल मिलूगी आपसे अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई थैंक यू